है गाईज, आद इस विडिव में मैं आप सभी बताऊँगा खून साफ करने के तरीकों के बारे में इस विडिव में आपको चार तरीके बताऊँगा, जिसकी मदद से आप खून को साफ कर सकते हैं देखे खून को साफ करना काफी ज़यदा ज़रूरी है मैं आपको छोटा सा practical example देखर कर समझाता हूँ जैसे कि जो गंदा खून है सोचिए वही हमारी पूरी बोडी में circulate होगा मतलब कि सर से लेकर के पैर तक वही खून आपका circulate हो रहा है हर एक मिनट हर एक सेकिंड तो सोचिए अगर गंदा खून circulate हो रहा है तो आपकी बोडी पे कितने ज़्यादा गंदा एफेक्ट पड़ेगा इसलिए खून साफ करना काफी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि खून जो है हमारे पूरे बोडी तक oxygen होचाता है हमारे पूरे बोडी में vitamins, minerals महुचाता है और साथ ही हमारे पूरे बोडी में hormones को balance करता है तो खून जो है अगर आपका गंदा रहेगा तो फिर आपको काफी सारी बिमारिया होने का खतरा रह सकता है इसलिए आपको time to time हर एक हफते में खून को साफ करने के लिए आपको एक detox drink जरूर पीना चाहिए जिसकी मदद से आप खून को साफ कर सकते हैं अगर आप हफते में नहीं पी सकते हैं तो आप 2 हफते में एक बारी एक detox drink जरूर पीएं जिसकी मदद से आप अपने खून को साफ कर पाएंगे जिसकी मदद से आप अपने पूरे overall body growth को improve कर पाएंगे तो कौन कौन सी चीजे हैं जिनका आप सेवन कर सकते हैं जिसकी मदद से आप खून को साफ कर सकते हैं उसमें जो सबसे बहला है आप सब्जियों के मदद से खोन को साफ कर सकते हैं सब्जियों में जैसे कि आप पालक, चुकुंदर, लसुन, अदरक, ब्रोकली जैसे आप हरी सब्जियों का सेवन कर सकते हैं इनका सेवन आप उभाल करके भी कर सकते हैं नहीं तो आप जूस बना करके भी आप पी सकते हैं अगर आपको ये जूस अच्छा नहीं लग रहा है तो आप इसमें हलका नमक या फी निमू डाल करके भी आप इस जूस को पी सकते हैं कम से कम आपको इसको हफते में एक बारी इ नहीं है आपको क्या करना है आपको थोड़ा सा धनिया लेना है थोड़ा सा पुधिना लेना है उनको आपको एक कटोरी में डाल करके आपको उबाल लेना है दस मिनट उबालने के बाद आपको उसको चान लेना और आपकी जो धनिया और पुधिनी की जो चाय है वो त्यार है और इसका 7 आपको सुबह सुबह करना है तभी आपको ज़्यादा फैदा मिलेगा तो इसका 7 आप करिए आपको खून साफ करने में काफी ज़्यादा मदद मिलेगा उसमें जो तीसरा उसमें आप तुलसी के पत्तों की चाय का 7 आप कर सकते हैं और इसका भी 7-up कर सकते हैं जो 4th है उसमें आप अदरक और गुर के साथ खुन को साफ कर सकते हैं किस तरीके से उसमें आपको थोड़ा सा अदरक लेना और थोड़ा सा गुर लेना है और उन दोनों को आपको एक कटोरी में डाल करके आपको उबाल लेना है ठीक है एक बढ़िया से चाय की तरह आप उसको बनाईए और उसके बाद उसको च्छानने के बाद आप उसको पी सकते हैं तो इसका सेवन आप करेंगे तो आपका खुण जो है काफी अच्छे तरीके से साफ होगा तो इस वीडियो में मैंने आपको चार तरीके बताएं चारों में से कोई एक तरीका आप अपना सकते हैं और इन तरीकों को आप हफते में एक बारी तो आप जरूर कीजिए इसकी मदद से आप काफी सारी बीमारियों से दूर हो सकते हैं आपको कैसे लगी यह मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अगर आप मुझे बात करना चाहते हैं तो मैं इस्टाग्राम की डिस्प्ले कर रहा हूं आप वहां जाकर मुझे मैसेज कर सकते हैं तो बस फिलाल असकी इस वीडियो में इतने हैं अगर आपको जरू सस्क्राइब करें और इस वीडियो को जाए जाएदा सेर करें थैंक यू सो मुझ